जय हिंद। pak Media की नई नई लेटेस्ट वीडियोज़ देखने के लिए कृपया Dk Yadav news को सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल आइकॉन दबाएं। वीडियो पसंद आने पर वीडियोज़ को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। आइए देखते हैं वीडियो। जय हिंद, जय भारत। धन्यवाद।
मतलब वो कंडीशन तो हमने पूरी की हुई है, 40 में से 39 इस वक्त हो चुकी हैं। बट शायद उन्होंने एक और ऑब्जर्वेशन में भी अमेरिका था, उसमें भी गालिबन 11 उन्होंने कंडीशन दी थी। आज मैं उसके ऊपर एक रिपोर्ट पढ़ रहा था
कि मौलाना मसूद अज़हर जो कि कालअदम जैश मोहम्मद के सरबराह थे, वो उनके बारे में Pakistan की वज़ारत ख़ारजा ने एक ख़त लिखा है Afghanistan को।
हम्म। ठीक है। अच्छा।
दोस्तों, Pakistan के अंदर आई जो FATF है, फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स, उनका एक ग्रुप आया हुआ था।
दहशतगर्दी की जंग में हिस्सा लिया है, लेकिन ऐसा नज़र नहीं आता। ऐसा लगता है जैसे हमने डॉलर पकड़े और हमने अपने ही लोगों को मरवाया। साथ साथ कई इस किस्म के ग्रुप्स भी Pakistan से निकले हैं जिनको कहा जाता है कि दूसरे कंट्रीज में जाकर या अपनी कंट्री में भी।
उसमें कहते हैं कि एक पार्शियली हुआ और 10 नहीं हुए। तो क्या मतलब कह रहे हैं मैं चुई साहब मैं ना ही समझा, फिर वही हालत या फिर <laughs> हम आएंगे।
वो ये कि Pakistan ने लेटर लिखा है Afghanistan की गवर्नमेंट को और उसमें उन्होंने कहा है कि जी आप हमें मसूद अजहर दे दीजिए, वो जो हम बोलते हैं ना मौलाना मसूद अजहर, वो ज़रा हमें दे दीजिए।
जी। जी, जी।
और क्योंकि जाहिर है कि FATF की टीम यहाँ पर आएगी और Pakistan को दिखाना है कि उन्होंने मसूद अजहर को अरेस्ट कर लिया है, जैसे हाफिज सईद को दामाद बना के रखा है, ऐसे ही मसूद अजहर को भी बुला रहे होंगे।
जी।
अब Afghanistan की तरफ से फिलहाल कहा यह जा रहा है कि कोई जवाब नहीं आया है।
जी।
और ये मैं आपको एकदम वो न्यूज़ बता रही हूँ जो ऑलरेडी हमारे मीडिया पे चल रही है, मतलब it's not a fake news.
हम्म। जी, जी।
और आ, उसके बाद आप देखते जाहिर है FATF के लिए ही कहा जा रहा है, बहुत दिनों से यही कहा जा रहा था कि FATF की टीम ने कहा है कि जी मसूद अजहर को पकड़ के दो तो फिर।
अच्छा।
और Afghanistan को ख़त लिख के Afghanistan को कहा है कि मसूद अज़हर लोकेट करें, हमें इन्फॉर्म करें और उसको अरेस्ट करें।
हम्म। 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 हम्म।
ये तीन चीज़ें उन्होंने लिखी हैं।
अच्छा। हाँ, हाँ।
और साथ ही साथ ख़त में ये भी लिखा है कि मसूद अज़हर हमारे पास जो इत्तलात हैं Pakistan के पास, उसके पास उसके मुताबिक दो जो Afghanistan के सूबे हैं उनमें मोस्ट लाइकली वो हाइडिंग में हैं।
हम्म। हम्म। ठीक है।
एक नंगरहार का सूबा बताया गया है, एक कुनड़ का सूबा बताया गया है।
हम्म, हम्म। अच्छा। हम्म।
तो ये ख़त लिखा गया है Pakistan की तरफ से, वज़ारत ख़ारजा जो है Afghanistan की, उसको ख़त ये लिखा गया है।
हम्म। ठीक है।
और मेरे पास ऑपरेटिव पार्ट ख़बर का यही है। अब आप मुझसे सवाल करते जाएंगे तो मैं आपको जवाब देता जाऊँगा।
ठीक है। हम्म, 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 हम्म।
तो ये बताएँ कि हमारा उनके साथ कोई एक्सट्रेडिशन एग्रीमेंट है?
उमर, एक्सट्राडिशन एग्रीमेंट से भी पहली बात यह है कि Pakistan ने तो Afghanistan को भी रिकग्नाइज ही नहीं किया, ठीक है।
हम्म हम्म हम्म
अब रिकग्नाइज नहीं किया
बात बनेगी और तभी आपको जो है आ, वो आईएमएफ का लोन भी मिलेगा, बाकी चीजें भी तभी होंगी। FATF की ग्रे लिस्ट से भी तभी निकल पाएंगे, चाहे उसके लिए कितने भी पॉइंट्स क्लियर किए हों या कितने भी पॉइंट्स ना क्लियर किए हों, क्योंकि वो एक फॉर्मेलिटी है, उसकी इतनी कोई आ, वो नहीं है कि टेंशन नहीं जैसे हम लोग लेते हैं।
हम्म, हम्म।
मगर अब लेटर लिखा है, अब लेटर के बाद Afghanistan की गवर्नमेंट क्या कहती है, तालिबान क्या बात करते हैं, वो अभी इंतजार हो रहा है उस बात का।
तो ये मसला है, ज़ाहिर है फिर तो एग्रीमेंट ही कोई नहीं है ना, फिर तो लॉ ही नहीं है, हम उनको तस्लीम ही नहीं करते क्योंकि बाकी दुनिया ने भी
तो ये जो हमारे अभी ताल्लुकात हैं इनकी क्या नौइयत है? ये कोई जायज़ ताल्लुकात आप इनको कंसीडर नहीं करते हैं?
ये ये एक वर्किंग रिलेशनशिप है।
अच्छा।
Pakistan चूँकि Afghanistan में अमन भी चाहता था और Afghanistan में सूरत हाल चाहता था, तो Pakistan आपको याद हो जब पहली दफ़ा तालिबान आए थे तो इन्होंने पाँच मिनट में इनको तस्लीम कर लिया था, ठीक है, लेकिन अब नहीं इन्होंने किया।
हम्म हम्म हम्म
लेकिन असल बात यह है चीमा साहब, जिससे हम इधर उधर हो रहे हैं, वो है मौलाना मसूद अज़हर की।
हम्म ठीक है।
अब ये बात मेरे पास जो इतला आई है कि हमारी इंटेलिजेंस एजेंसीज़ ने ये रिपोर्ट किया है, वो मौलाना मसूद।
हम्म हम्म
जो कि उनतीस अगस्त से दो सितंबर तक रहा और वो Pakistan की जो कंप्लायंस है उसको मॉनिटर करने आया हुआ था। लेकिन उस ग्रुप ने I think जाते जाते एक और जो है ये बात कर दी। उन्होंने कहा जी कि जो हमारी कंप्लायंस है वो 40 आउट ऑफ 38 जो है ठीक है, जो जो टेक्निकल रिकमेंडेशन है जो है। पहले इन्होंने कहा जी कि हमारे जो है वो हम अपनी हमारी पोजीशन ठीक है, हमने अच्छे तरीके से जो FATF का जो एजेंडा है उसको इम्प्लीमेंट किया है Pakistan में। और I think लेकिन फिर उन्होंने कहा जी हम एक मिशन भेजेंगे जो देखेगा। अब ज़ाहिर बात है, अब ये जाके पता नहीं हमारे साथ क्या करते हैं और हम तो इस चीज़ में फंसे हुए हैं। उधर भारत में आप देखें कि जो, और इसका ज़ाहिर बात है एक जो इम्पैक्ट है वो Pakistan की इकोनॉमी पे भी पड़ रहा है मुसलसल, कि मैं देख रहा था कि जो डॉलर है वो आज की डेट में one dollar is equal to almost two thirty two Pakistani rupees, और आईएमएफ का प्रोग्राम भी आ गया है, लेकिन डॉलर जो है वो ऊपर नहीं जा रहा है। इसके इंटरनेशनल इश्यूज भी है इसमें, डॉलर की वैसे भी कीमत ज़्यादा हाई है, बाकी ग्लोबल करेंसीज भी उनकी वैल्यू भी कम हो रही है इसमें।
दहशतगर्दी फैलाई, इसी वजह से जो है हम FATF में भी गए और फाइनेंस करने के सिलसिले में भी कई इल्ज़ामात लगे। आपके ख्याल से ऐसा क्यों हुआ, कहाँ से शुरू हुआ और कहाँ तक ये बात सही है?
एक तो है कि बात तो ये बिल्कुल सही है। एक डिस्टिंक्शन अगर आप समझ लें तो अ, सुनने वालों के लिए क्लियर हो जाएगा। जिन लोगों ने Pakistan में आके टेररिज़्म की है, ये वो नहीं है जो Pakistan से जाके इंडियन कश्मीर और हिंदुस्तान में टेररिज़्म करते रहे हैं। तो इनको कन्फ्यूज़ कर देना, ये कहना कि Pakistan टेररिज़्म का खुद बहुत सबसे बड़ा शिकार है, ये बात तो दुरुस्त है। इसमें कोई शक नहीं। सबसे ज़्यादा जानें इसमें पाकिस्तानियों की गई हैं। लेकिन जिन ग्रुप्स ने जाके Pakistan को बदनाम किया है ना दूसरी दुनिया में, मतलब हिंदुस्तान यहाँ से ट्रेन होके लोग वो क्या कहते हैं लंदन के अंदर भी अटैक हुए थे, मैड्रिड ये सारे कनेक्शंस अब ट्रेस कर लिए गए हैं और इसमें कोई शक नहीं है। तो जो ग्रुप जिन ग्रुप्स को तैयार किया गया कश्मीर के जिहाद के लिए और फिर हिंदुस्तान के अंदर टेररिज़्म जो इन्होंने की कई जगह पे, वो और ग्रुप हैं। जैश-ए-मोहम्मद का नाम आता है, लश्कर-ए-तैयबा का आता है, अब दोनों बैन्ड हैं और हरकतुल मुजाहिदीन एक होती थी, उसका पता नहीं आजकल क्या नाम है। तो ये वो ग्रुप्स हैं जिन्होंने Pakistan को टेररिस्ट मुल्क, रोग स्टेट इस किस्म की जो टाइटल्स हैं ना अ, वो दिलवाए दुनिया से।
अज़हर के बारे में वो जिसे कहते हैं ना मालूमात रखना या ज़ाहिर है ये काम वो करते हैं, तो उसकी बुनियाद के ऊपर ही ये वज़ारत ख़ारजा ने लेटर लिखा है।
हम्म हम्म हम्म
और मैंने वज़ारत ख़ारजा के तर्जुमान से भी राब्ता किया तो उन्होंने उनका मुझे थोड़ा सा जवाब उन्होंने कहा जी देखें ये सेंसिटिव मामला है, हम आपको इसके बारे में कोई बात नहीं कर सकते या डिटेल नहीं हम आपको दे सकते।
हम्म उन्होंने कहा होगा कि एजाज़ साहब ये सेंसिटिव मामला है।
आ, उन्होंने कहा कि एजाज़ ये सेंसिटिव मामला है।
हाँ। एजाज़ या एजाज़ साहब।
<laughs> ठीक है। अच्छा एक और बात ये है उमर कि ये Pakistan और Afghanistan के जो ताल्लुकात हैं ऑलरेडी फ्राजाइल हैं।
हम्म
आपको पता है टीटीपी वाला जो मामला है वो उस तनाज़र में Pakistan का Afghanistan को ख़त लिखकर एक अपना जो मतलूब आदमी है उसको मांगना वो बड़ा अहम है।
हम्म हम्म
दूसरी बात यह है चीमा साहब के जो जैश मोहम्मद है ये चौदह जनवरी 2002 को जनरल मुशर्रफ साहब ने जैश मोहम्मद को बैन कर दिया था।
ठीक है।
फिर बीस सौ उन्नीस में दो और जमातें जो इनके साथ थीं, अल-फुरकान ट्रस्ट है और एक और ट्रस्ट था कराची और बहावलपुर में ये काम करते थे, तो इन दो ट्रस्ट को भी इन्होंने बैन किया हुआ है Pakistan ने।
बैन कर दिया। हम्म हम्म
तो जो जो मौलाना मसूद अज़हर हैं इनकी अहमियत थोड़ी सी हम उसके ऊपर बात कर लें। मौलाना मसूद अज़हर के ऊपर Afghanistan के अंदर भी कार्रवाइयों का इल्ज़ाम था।
हम्म हम्म
तालिबान जब अशरफ गनी रजीम थी तो वो भी आ, समझते थे जी, और इंडिया भी इनके बारे में क्रिटिकल है।
हम्म इनको तलाश कर रहे थे। हम्म
इंडिया ही नहीं अमेरिका भी, अमेरिका भी इनको यानी कि वो टेररिस्ट समझता है।
हम्म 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 यानी कि इंटरनेशनली नोन फिगर है।
इंटरनेशनली नोन फिगर है। इंडिया तो बहुत ज़्यादा इसके ऊपर, इनके ऊपर मुतालबात करता रहा है पाकिस्तान के ऊपर।
हम्म। हम्म। वो त्यारा अगवा के केस में।
और वो नाइन्टीज़ में त्यारा अगवा के केस में नहीं जी, ये गए थे कश्मीर गए थे अर्ली नाइन्टीज़ में, तो वहाँ पर ये गिरफ़्तार हो गए थे।
हम्म। नब्बे की दहाई में हाँ। हाँ हाँ। ठीक है। हम्म हम्म।
तो इनके साथ दो तीन, एक मुश्ताक जरगर थे, उमर सईद शेख थे, ये तीन चार जो डैनियल पर्ल कत्ल केस में थे।
हाँ जो डैनियल पर्ल कत्ल केस में जो हाँ।
तो फिर इनको रिहा करने के लिए एक दिसंबर 1999 में इंडियन एयरलाइन का एक त्यारा अगवा होकर काबुल गया था।
ठीक है।
तो फिर अफ़गानिस्तान के अफ़गानिस्तान की सरजमीन पर इंडिया के जो डिफेंस मिनिस्टर थे, आ, मुझे याद पड़ा जसवंत सिंह थे गालिबन, तो वो तमाम इन लोगों को इंडिया की जेलों से निकाल के लेके आए थे और उनके वाले जो अगवाकार थे उनके वाले किया था अफ़गानिस्तान में।
हम्म। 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 अफ़गानिस्तान में। हम्म।
ठीक।
दोस्तों, पाकिस्तान दुनिया में आतंकवाद का सबसे बड़ा सप्लायर है, इसलिए पाकिस्तान अब उसी आतंकवाद की आग में खुद झुलस रहा है, क्योंकि पाकिस्तान की यहाँ पाकिस्तान में FATF की टीम पाकिस्तान का दौरा करने आई थी कि पाकिस्तान FATF की ग्रे लिस्ट से निकलेगा या नहीं निकलेगा, उसका फैसला अक्टूबर में होना है। इसलिए पाकिस्तान में अब आतंकी मसूद अजहर को गिरफ्तारी ज़रूर दिखानी होगी। इसे लेकर पाकिस्तानी सरकार ने अफ़गानिस्तान की सरकार को ख़त लिखा है, जिस पर अभी तक तालिबान ने कोई भी रेस्पॉन्ड नहीं किया है, क्योंकि बिना आतंकी मसूद अजहर को गिरफ़्तार किए पाकिस्तान FATF की ग्रे लिस्ट से नहीं निकल सकता। इसलिए पाकिस्तान जितनी कोशिश हो सके उतनी कोशिश कर रहा है कि कैसे भी करके मसूद अजहर को गिरफ़्तार किया जा सके, क्योंकि पाकिस्तान ज़िंदा आतंकी को मरा बताकर दुनिया को बेवकूफ़ भी बना सकता है, लेकिन पाकिस्तान ये नहीं समझ रहा कि दुनिया कितनी समझदार हो चुकी है, क्योंकि पाकिस्तान ने काफ़ी ज़्यादा डॉलर कमाए थे आतंकवाद के ज़रिए। अब उसी आतंकवाद ने पाकिस्तान को इस तरह से फंसा लिया कि पाकिस्तान उससे निकल ही नहीं पा रहा। आपकी क्या राय है कमेंट में ज़रूर शेयर करें। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें। जय हिंद।